जिला मंटी में चर्स के काले कारोबार के खिलाफ संदोनगर पुलिस द्वारा कड़ी कारवाही अमल में लाई गई है इसके अंतरगत पुलिस टीम द्वारा शेतर के चर्चित 2.369 किलोग्राम चर्स बरामत मामले में चांच आगे बढ़ाते हुए दो अन्य आरोपियों को गिरिफतार किया गया है वहीं मामले में अभी भी एक अरोपी वांचित चल रहा है जिसे जल्द ही हिरासत में ले लिया जाएगा जानकारी के अमसार सुंदनगर पुलिस टीम द्वारा 2.369 किलोग्राम चर्स बरामत करने के बाद अरोपी कुलदीप कौशिक से गहन पोच्टाश में चर्स तस्क्वी को लेकर कई एहम राज सामने आए हैं इसको लेकर पुलिस द्वारा मामले में शामिल हर्याना निवासी अरोपी ललित उर्फ शिबनात और एक अरोपी प्रेम सिंग को कुल्लू के मनिकर्ण से हिरासत में लिया गया है हालांकि पुलिस टीम द्वारा एक अन्य अरोपी की गिरफतारी को लेकर कुल्णू घाटे में दविश तो दी गई थी लेकिन अरोपी पुलिस को चक्मा देने में काम्याब हो गया पुलिस द्वारा चौते अरोपी की धरपकड के लिए प्रयास लगता जारी हैं और शीघरी अरोपी को गिरफतार कर लिया जाएगा DSP सुन्दनगर गुलवचन सिंग्रनौत ने कहा कि सुन्दनगर पुलिस तीम ने 2.369 किलोग्राम चर्स मामले में जाच आगे बढ़ाते हुए दो अन्य अरोपी को गिरफतार किया है वही एक अन्य अरोपी की गिरफतारी अभी बाकी है सुन्दनगर पुलिस द्वारा दो गिलो तिन सो नौतर ग्राम चर्स पकड़ी गई थी जिसमें एक अरोपी हर्याना नेवासी को गिरफतार किया गया था पुलिस दौरा बैकवरड और हर्वरड जो भी लिंकेज है उसमें अरोपी हर्याना नेवासी को गिरफतार किया गया है एक निवासी मानिकारणा को भी इसमें राष्ट किया गया है इसमें और भी तपती सभी जारी है जो भी इसमें इन्वाल्व हैं उनको सभी कोई ही कानून के दारे में लाकर रखेगी जो कड़ी से कड़ी कारवाई आमन में लाई जाएगी